दोस्तों, कई बार अपने साइट को आप गूगल search console पे डाल देते हो और कुछ दिन बाद ही एक मेल आते हैं जो इस तरह का मेल आपको दिखाई देते हैं। तो इस पे लिखा रहता है custom robot dot T X T blocked.
इसका मतलब है गूगल आपके साइट को robot dot T X T नाम के एक फाइल की बदौलत क्रॉल करते हैं और उसी फाइल को ये इशू ब्लॉक कर रहा है,
इसलिए आपको एक वार्निंग दिया जाता है। तो आप किस तरीके से इस इशू को फिक्स कर सकते हो इसके बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा। अगर जानना है तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो दोस्तों, इस वीडियो में दोनों से ही दिखाऊंगा, wordpress और ब्लॉगर। अगर आपका wordpress है तो आप पहले आप wordpress की डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। तो पहले एक प्लगइन को आपको इंस्टॉल करना है। आप ऐसे ही योस्ट और रैंक मैथ एसईओ नाम के जो पॉपुलर दो प्लगइन है वो आप यूज़ करे होंगे शायद। अगर करे होंगे तो मैं आपको दोबारा दिखाऊंगा। इस पे रैंक मैथ एसईओ को आप इंस्टॉल कर लीजिए। यहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद इसको आपको एक्टिवेट करना है जैसे आप नॉर्मली करते हो। और इस पे आपको एक सेटिंग करना है जिसकी वजह से आपको वो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो इस पे सेटिंग्स के नीचे है रैंक मैथ, इस पे आपको जाना है। ऊपर है देख सकते हो टाइटल एंड मेटा, इस पे जस्ट क्लिक करना है। उसके अंडर है यहाँ पे देख सकते हो, इस पे किसी भी सेटिंग को आपको छेड़ना नहीं है, कैटेगरी को चूज करना है। और चूज करने के बाद देख सकते हो कैटेगरी का अंडर में ऐसा आपको बाय डिफॉल्ट रहता है। तो आपको इस पे कैटेगरी अचीव रोबोट्स, इसको ये पहले एनेबल रहेगा, इसको आपको डिसेबल करना है। उसके बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। मैं पहले से ही डिसेबल कर चुका हूँ इसलिए ऐसा दिखा रहा है। उसके नीचे और भी एक सेटिंग करना है, टैग्स। टैग्स के अंडर भी आपको वो सेटिंग को डिसेबल करना है। यहाँ पे देख सकते हो टैग अचीव रोबोट्स, इसको डिसेबल करने के बाद आपको नीचे सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। इसका मतलब है कैटेगरी और टैग्स ये दो सर्च इंजन पे नहीं होना चाहिए। इसी के कारण से ही गूगल पे आपको डुप्लीकेट कंटेंट माना जाता है। तो इसलिए आपको इसको डिसेबल करके रखना है और रखने के बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। बस आपकी wordpress पे ये जो इशू है ये फिक्स हो जाएगा। और यहाँ पे आपको google search console खोल लेना है। देख सकते हो मेरा एक एरर आ चुका है। एरर को देखने के लिए कवरेज पे जाएंगे इंडेक्स के नीचे और यहाँ पे जीरो एरर, उसके बाद वैलिड विथ वार्निंग, इस पे जस्ट क्लिक करना है। देख सकते हो एक वार्निंग मिल चुका है मुझे। तो इस पे Indexed through blocked by robot dot T X T, इसके कारण से पहले ही डिसेबल हो चुका है। तो आपको ये सब चेंजेस करने के बाद WordPress पे ये इशू फिक्स हो जाएगा। तो उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा ब्लॉगर पे आप कैसे फिक्स कर सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ पे ब्लॉगर, ब्लॉगर के नीचे आना है सेटिंग के अंडर से ब्लॉगर की डैशबोर्ड पे आने के बाद सेटिंग पे क्लिक करेंगे। उसके बाद एकदम आपको नीचे जाना है, एक सेटिंग आपको करना है। उसके ऊपर है देख सकते हो custom robot dot T X T file. यहाँ पे जो लिखा आपको पहले बाय डिफॉल्ट मिलेगा, ये बाय डिफॉल्ट डिसेबल मिलेगा आपको। इस पे आपको नया T X T file add करना है, इसलिए आपको गूगल पे जस्ट सर्च करना है custom robot dot T X T generate. किसी भी वेबसाइट से आप जनरेट कर सकते हो ये चीज़। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे साइट आपको दिखाई देगा। जो मैं रिकमेंड करता हूँ वो है स्मॉल एसईओ का एक tool robot dot T X T generator. इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपके साइट का जस्ट यूआरएल को डालना है। तो देख सकते हो इस जगह आपको आपके साइट का लिंक जस्ट देना है। इसको मैं एक बार रिफ्रेश करूंगा। ये साइट पे बहुत सारे ऐड आते हैं क्योंकि ये फ्री का साइट है, इसलिए ये ऐड से ही कमाता है। तो इस पे आपको साइट मैप को इस पे डालना है और वो automatically robot dot T X T file generate कर देगा फ्री में। तो यहाँ पे साइट का लिंक आपको देना है। इस जगह आपको उसको पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद site map dot X M L ये आपको लिखना है। जैसे ही इस पे लिखेंगे, लिखने के बाद आपको जस्ट नीचे आना है। यहाँ पे देख सकते हो robot create robot dot T X T file, ये ऑटोमेटिक जनरेट कर लेगा। और इसको आपको जस्ट कॉपी करना है और कॉपी करके इसको कॉपी करना है। कॉपी करके आपको उस जगह पेस्ट करना है ब्लॉगर पे। देख सकते हो यहाँ पे मैं पहले से ही जनरेट कर चुका हूँ, इसलिए मैं इसको पहले डिलीट करूँगा और उसके बाद इसको पेस्ट कर दूंगा कंट्रोल भी दबा के। उसके बाद इस पे आपको जस्ट सेव करना है। यहाँ पे आपको जस्ट एक चीज़ लिखना है, डिस अलाउ कोलन दे के आपको इस जगह लिखना है ये दो चीज़, डिस अलाउ कैटेगरी और टैग। इसको आपको मैनुअली देना होगा, ये बाय डिफॉल्ट किसी जगह पे नहीं आएगा, तो इसलिए आपको इसको कॉपी करके इस जगह पेस्ट करना होगा। देख सकते हो इस तरह का आपको जस्ट देना है और देने के बाद यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। जैसे ही करेंगे ये अपडेट हो जाएगा।
ये सेटिंग और आपके जो बग्स है वो थर्टी डेज के अंदर फिक्स हो जाएगा। और इस जगह जस्ट आपको आके यहाँ पे देख सकते हो, इस जगह आपको जस्ट क्लिक करना है नीचे और वैलिड फिक्स यहाँ पे जस्ट आपको क्लिक करना है। मतलब गूगल को आप बता दिए हो कि मैं फिक्स कर लिया हूँ, आप दोबारा इसको रिक्रॉल करो। तो उसके बाद गूगल आपके साइट को फिर से एनालाइज करेगा, फिर रिक्रॉल करेगा और आपकी ये बग्स फिक्स हो जाएगा। तो आशा करते हैं इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिला है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए, गुड बाय, टेक केयर।